दोस्तों, चाहे आप धीरे चल रहे हो या फिर तेज चल रहे हो, फ़र्क इससे नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है कि क्या आप सही रास्ते पे चल रहे हो या नहीं चल रहे हो। क्योंकि अगर आप धीरे भी चल रहे हो लेकिन आपका रास्ता सही है तो आपको आपकी मंजिल मिल जाएगी। लेकिन अगर आप गलत रास्ते पे चाहे जितनी भी तेज दौड़ लगा लो, आप अंत में गलत मंजिल पे ही पहुंचोगे। जो आप चाहते हो वो आप हासिल नहीं कर पाओगे। और यही बात लागू होता है हमारे अपने खुद के लाइफ के ऊपर कि आप फाइनेंशियली किस रास्ते पे हो। क्या आप आम आदमी और गरीबी के रास्ते पे जा रहे हो, या फिर आप मिडिल क्लास और आर्थिक गुलामी के रास्ते पे जा रहे हो, या फिर आप अमीर बनने और आर्थिक आज़ादी के रास्ते पे चल रहे हो। ये बात आपको समझना है और ये समझने के लिए आप अपने करंट फाइनेंशियल सिचुएशन की स्टडी कर सकते हैं और यहाँ पे आप पता कर सकते हैं कि आप किस रास्ते पे जाने अनजाने चल रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपनी Financial Life को स्टडी करते हैं तो आप पाएंगे कि तीन तरह के रास्ते हैं जिस पे हम चलते हैं, जिसमें सबसे पहला है कमाओ और खर्च करो। और ये जो रास्ता है ये आम आदमी और गरीबी का रास्ता है। यहाँ पे हम जितना कमाते हैं उतना खर्च करते हैं। हमारे पास बहुत ही छोटी नाम मात्र की सेविंग्स होती है, हमारे पास कोई भी Investment Portfolio नहीं होता है, हमारे पास कोई भी इमरजेंसी फंड नहीं होता है। अगर हमें कभी अचानक ज़रूरत पड़ती है तो हमें उधार ही लेना पड़ता है और बाद में उसे चुकाना पड़ता है। और इस रास्ते पे जो इनकम होती है वो भी लिमिटेड ही होती है। हमारे पास इनकम कमाने का, पैसे कमाने का सिर्फ एक ही जरिया होता है, चाहे वो नौकरी हो या कोई एक जरिया हो जहाँ पे हम कोई काम या सर्विस देते हैं, वो एक, एक ही जरिया होता है जिस पे हम डिपेंड होते हैं अपनी पूरी इनकम के लिए। और इसके बाद अगर हमारी इनकम बाय चांस कभी बढ़ भी जाए थोड़ी बहुत, तो वो महंगाई की वजह से हमारे जो खर्चे हैं वो मीटअप कर जाते हैं और हम यहाँ पे कभी बचत नहीं कर पाते हैं। तो ये है पहला रास्ता जिस पे आप देखते हैं कि आपकी जो कमाई है वो आपके खर्च के लगभग बराबर है, लगभग इक्वल है, थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा, और ये सिलसिला चलता ही रहता है। मान लीजिए कि इस साल आपकी इनकम यहाँ पे पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये पर मंथ है और अगले साल अगर पच्चीस हज़ार हो जाए तब भी आप देखेंगे कि आप इसी रास्ते पे हैं, आपकी इनकम और आपके जो खर्च हैं वो लगभग बराबर बराबर चल रहे हैं और फिर भी आपको जो पैसे की जो शॉर्टेज है वो थोड़ी बहुत कम ही पड़ रही है। लेकिन क्योंकि आपकी इनकम कम है या फिर नॉन ऑर्गेनाइज्ड है तो आप यहाँ पे बड़े लोन नहीं ले सकते हैं, तो आप लोन नहीं लेते हैं और आप अपने खर्चों को बढ़ा नहीं पाते हैं। लेकिन वहीं पे इसके बाद जो दूसरा रास्ता है वो है पहले खर्च करो और बाद में कमाओ, way of living middle class. जी हाँ, ये जो रास्ता है ये आपको मिडिल क्लास बना के रखता है, जहाँ पे आप अपने फ्यूचर की इनकम को दाव पे लगाकर यहाँ पे EMI के जरिए चीज़ें परचेज करते हो और बाद में आपका जो most part of the income है वो इन्हीं कर्ज को चुकाने में चला जाता है। तो ये है दूसरा रास्ता जहाँ पे आप अपने फ्यूचर की आमदनी को पहले खर्च कर लेते हो और बाद में आप काम करते हो अपने पास्ट में किए गए खर्चों के कर्ज के ब्याज को चुकाने के लिए, कर्ज को चुकाने के लिए। तो ये है बिल्कुल मिडिल क्लास का रास्ता जहाँ पे सेविंग्स बहुत थोड़ी बहुत हुई होती है और Investment Portfolio बहुत थोड़ा बहुत ही होता है, और अगर कोई इमरजेंसी आती है तो ये जो छोटी मोटी सेविंग्स है या फिर छोटे मोटे Investment Portfolio है वो भी हमें तोड़ने पड़ते हैं और बाद में वो भी पैसे खर्च हो जाते हैं। इसके अलावा बात करें इनकम सोर्सेज की तो वो भी यहाँ पे लिमिटेड ही होते हैं, बहुत ही लिमिटेड, जो जॉब या फिर जो बिजनेस होता है छोटा मोटा, उससे ही यहाँ पे हमारे खर्चे पूरे होते हैं, वही हमारा Income Source होता है। इसके अलावा हमारा कोई दूसरा Income Source, कोई पैसिव इनकम नहीं होता है। और यहाँ पे मिडिल क्लास में जो सबसे बड़ा ट्रैप है वो यही है कि मिडिल क्लास की अगर इनकम बढ़ती है तो जो भी इनकम बढ़ती है उस इनकम को यूज करके मिडिल क्लास आदमी और ज़्यादा डेट्स और ज़्यादा लोन्स लेता है और जमकर खर्च करता है अपने फ्यूचर की इनकम को, और इस ट्रैप में वो फंसा ही रहता है। वो खर्च कर लेता है, घर, गाड़ी, बंगला जो भी है वो ले लेता है, लेकिन बाद में सिर्फ उसकी EMI को चुकाता रहता है और ये सिलसिला चलता ही रहता है। तो ये है दूसरा रास्ता। इसके बाद जो तीसरा रास्ता है वो है पहले कमाओ फिर बचाओ और बाद में खर्च करो। और ये जो तीसरा रास्ता है वो है फाइनेंशियल फ्रीडम या फिर अमीर बनने का सही रास्ता, अपने फाइनेंशियल इंटेलिजेंस को यूज करके कि आप अपने सबसे पहले जो खर्चे हैं उसे आप अंडर कंट्रोल रखते हो, अपने खर्चों को आप बढ़ने नहीं देते हो। आपके खर्चे कभी भी आपकी इनकम के रेशियो में 40 से 50% रहते हैं, यानी कि अगर आप बीस हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहे हैं तो अपने खर्चे को आप मैक्सिमम दस हज़ार रुपये ही रखते हैं। और उसके बाद सेविंग्स को यानी कि अपने बचत को आप प्रायोरिटी देते हैं और जो बचत आप करते हैं उसे आप ठीक ढंग से निवेश भी करते हैं, अपने Investment Portfolio बनाते हैं। इसके अलावा जो मंथली Expense का जो बजट है वो आप फॉलो करते हैं, आप इमरजेंसी फंड बनाते हैं, प्रॉपर अपने आप को फाइनेंशियल सिक्योर करते हैं अच्छे इंश्योरेंस लेकर। और इसके बाद से आप अपने फ्यूचर के फाइनेंशियल गोल्स को ध्यान में रखते हुए लगातार बचत करते हुए आप यहाँ पे निवेश करते चले जाते हो। और यही है वो रास्ता जिस पे अगर आप धीरे भी चल रहे हो, यानी थोड़ी बहुत लगातार अपनी इनकम के अकॉर्डिंग बचत करते चले जा रहे हो, लेकिन आपने रास्ता सही पकड़ा हुआ है तो बाद में आपको मंजिल मिल जाएगी, आप फाइनेंशियल फ्रीडम जरूर हासिल कर लोगे और देर सवेर आप जरूर अमीर बन जाओगे। लेकिन वहीं पे जो पहले दो रास्ते हैं उन रास्तों पे अगर आप हैं और जितनी भी तेज़ी से चल रहे हैं तो आप वहाँ पे फाइनेंशियली फ्री नहीं हो पाएंगे, अमीर नहीं बन पाएंगे। तो I hope कि इस वीडियो से आपको ज़रूर आइडिया लगा होगा, समझ में आया होगा कि किस तरह से हमें अपने रास्ते को ध्यान में रखना है कि हम किस रास्ते पे चल रहे हैं, क्या हमारा रास्ता सही है या नहीं है जो हम पाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि हम फाइनेंशियल फ्रीडम पाना चाहते हैं, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि हम फाइनेंशियल फ्रीडम के रास्ता पे नहीं बल्कि मिडिल क्लास या फिर आम आदमी गरीब बनने के रास्ते पे हम चल रहे हैं। तो अगर हम ये गलती कर रहे हैं, रास्ता हमारा सही नहीं है, तो हम अंत में गलत मंजिल पे ही पहुंचेंगे। तो इसलिए समय रहते हमें अपने रास्ते को सही कर लेना है, सही रास्ते पे चलना है और बाद में अमीर बनने और आर्थिक आज़ादी का जो रास्ता है वो हमें चुनना है। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आपको जरूर कुछ वैल्यूएबल लेसन सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करिए। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।